हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो आपका KGS NEET YouTube session में चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूं। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। आज हम लोग Quick Revision Series हमारे डे फोर में बायोलॉजी में, जो कि मैं जूलॉजी एजुकेटर हूं आपकी, मेरा नाम आपको पता है डॉक्टर मीतू भावनानी, उस पर हम कौन से चैप्टर्स कवर करने वाले हैं? Locomotion, movement, neural control and coordination, chemical coordination and integration. ठीक है बच्चों, neet 2024 के लिए जो भी कॉन्सेप्ट बिल्डअप होंगे, रिविजन सीरीज होगी, उसके लिए स्टूडेंट्स ये सारे सेशंस हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर लोकोमोशन मूवमेंट के प्रैक्टिस क्वेश्चन से रिलेटेड बात करें और हम लोग सिर्फ उसका एक क्विक माइंड मैप देखें तो हमने क्या देखा था कि इसमें डिफरेंस होता है लोकोमोशन मूवमेंट में। मूवमेंट में आप एक ही जगह पर खड़े होकर बॉडी पार्ट्स को मूव करा रहे हैं, हिला रहे हैं, जमा रहे हैं, कूद रहे हैं, नाच रहे हैं। लेकिन लोकोमोशन में क्या है? लोकोमोशन में आप पोजीशन को चेंज कर रहे हैं। तो लोकोमोशन मतलब change in position, change in position. ठीक है, इसमें हम लोगों ने क्या क्या देखा? Muscular system and skeletal system. ठीक है बच्चों, तो जब भी हम जब भी हम मस्कुलर सिस्टम के बारे में बात करते हैं, हम लोग मसल से डील करते हैं। यहां पर हमने कौन सी कौन सी देखी? स्ट्राइएटेड और स्केलेटल, स्मूथ एंड कार्डियक। ठीक है, स्मूथ एंड कार्डियक। ठीक है, ये बात हो गई। उसके बाद हम लोगों ने इसके डिफरेंसेस देखे, हम लोगों ने फिलामेंट्स को देखा, एक्टिन, बिल्कुल शॉर्ट में माइंड मैप बता रही हूँ, ये मैं पढ़ा चुकी हूँ आप लोगों को। एक्टिन, मायोसिन, ठीक है। उसके बाद देन हम लोगों ने इससे रिलेटेड स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी देखी। हमने क्या देखा बच्चों? स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी कि किस तरीके से ये थ्योरी मदद करती है। ठीक है, एक्टिन एंड मायोसिन के फॉर्म में हम जो कह रहे हैं कि भाई स्लाइड करेगा, जो आपका एक्टिन है वो मायोसिन के ऊपर स्लाइड करेगा। ठीक है, ये बात हो गई स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी। और देन आ, हम लोगों ने स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी के बाद डिसऑर्डर्स देखे, हम्म, डिसऑर्डर्स के बाद हम लोगों ने स्केलेटल सिस्टम को डील किया, ठीक है। स्केलेटल सिस्टम में हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने पूरा axial skeleton and appendicular skeleton. हमें पता है 206 बोन है, बच्चों में 213 होती है चाइल्ड में, ठीक है। ठीक है बच्चों, इज इट क्लियर? आ गई बात समझ में? आ गई कि नहीं आ गई, है ना? चलो अब एएक्सियल में क्या आता है, आपका स्कल आएगा एंड रिब्स आएंगे, ठीक है। स्कल में क्या होगा, cranial and facial bones. Hmm, ribs में क्या होगा, रिब्स में स्टर्नम, वर्टिब्रल कॉलम, ठीक है, sternum, vertebral column, rib cage, ठीक है, is it clear? Rib cage. अब यहां पर आएंगे आपके फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब। हम्म, उससे related pectoral girdle and pelvic girdle, ठीक है, pectoral girdle and pelvic girdle. Is it clear? आ गई बात समझ में? चलिए, तो ये सारी चीजें, मतलब देखो अब मुझे, आप मुझे बहुत अच्छे से जानते हैं इस चैप्टर में कि मैंने आपको क्या-क्या बताया था कि जो मस्क्यूलर सिस्टम है वो क्या है, आपके बोन से एसोसिएटेड है, ठीक है। अब आपने जैसे बोन्स को देखा था, आपने जैसे बोन्स को देखा था, आपने है ना स्ट्राइटेड बोन्स को देखा, इन सारी चीजों को देखा, तो आपको उसमें ऐसे बैंड्स नजर आए फिलामेंट्स वाले, ठीक है, डार्क बैंड, लाइट बैंड।
ठीक है, जिसमें आइसोट्रोपिक बैंड, एनआइसोट्रोपिक बैंड देखा, मतलब हमने मोटा मोटा देख लिया कि भाई हमने ये देखा था। चलिए let's start with the practice. Which of the following is not a function of skeletal system in vertebrate? ये इसमें से फंक्शन नहीं है। देखो सपोर्ट देगा, प्रोटेक्शन देगा, हेमेटोपोइसिस देगा, कंडक्शन नहीं देगा। कंडक्शन का काम तो नर्व का है ना। In which type of joint do bones allow movement in only one plane? Joint के बारे में हमने पढ़ा था ना कि हमने कहा था कि फाइब्रस जॉइंट होगा, कार्टिलेजिनस जॉइंट होगा, आपका साइनोवियल जॉइंट होगा, उसमें ball and socket, hinge joint. Only in one plane, one plane जैसे गेट का हिंज होता है। Which of the following is not true regarding skeletal muscles? Not true मतलब रॉन्ग है, रॉन्ग स्टेटमेंट पकड़िए। क्या ये बोन से एसोसिएटेड है? टेंडन से बिल्कुल सही है। They are responsible for voluntary movement, सही है। They are striated in appearance, सही है। पर क्या they under involuntary control? No, voluntary. ठीक है। What is the function of synovial fluid in synovial joint? क्यों फ्लूइड को डालते हैं? शायद लुब्रिकेशन देना चाहते हो। बिल्कुल, देखो न्यूट्रिएंट्स नहीं होंगे, ट्रांसमिट नर्व इंपल्स नहीं होंगे, हार्मोन नहीं, to reduce friction between the bones. Which of the following is a characteristic of smooth muscle? क्या होगा characteristic of smooth muscle? Hmm, striated appearance नहीं होती है, वॉलेंटरी नहीं होते हैं, सिर्फ हार्ट में नहीं, पर ये इनवॉलेंटरी होते हैं, not in will of a person. ठीक है बच्चों। Which of the following is not a component of the appendicular skeleton? देखो अपेंडिकुलर स्केलेटन में लिम्स आएंगे, पेल्विक गर्डल आएगा, पेक्टोरल स्कल। स्कल किसमें आता है बच्चों? एएक्सियल स्केलेटन में। मतलब इसमें हम लोग क्वेश्चन के साथ ही कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर रहे हैं, इसमें कोई थ्योरी का बहुत बड़ा रोल नहीं आ रहा है, वो हम पढ़ चुके हैं। क्योंकि थ्योरी आप पढ़ चुके हैं, इस समय आपको क्वेश्चंस लगाने आने चाहिए। What is the role of ligaments in the skeletal system?
Ligaments in the skeletal system, ये क्या करता है? मसल टू बोन तो आपका टेंडन हो गया, कुशनिंग नहीं, कैल्शियम नहीं, to connect bone to bone, ठीक है। ये आ गई मेरी बात समझ में। This is ligament, bone number one, bone number two. Which of the following is not a type of muscle tissue? Cardiac muscle होती है हार्ट में, स्केलेटल मसल होती है बोन्स में, स्मूथ मसल होती है विसरल ऑर्गन्स में, एडिपोस मसल नहीं, मतलब एडिपोस मसल तो कुछ है ही नहीं। <clears throat> What is the function of axial skeleton, जो बिल्कुल हमारी बॉडी के सेंटर से पास होता है? हम्म, store minerals, support movement, to produce blood cells. क्या होगा बच्चों? हम्म, बताइए भाई। एएक्सियल स्केलेटन है, स्केलेटन है, हार्ड है, तो मेनली जो इसका फंक्शन होगा वो इंटरनल ऑर्गन्स को क्या होगा? प्रोटेक्ट करना होगा। Which of the following is an example of hinge joint? Hinge वाला जॉइंट कौन सा होगा? जैसे गेट पे हिंज होता है ना, हिंज, एल्बो जॉइंट। <clears throat> चलिए, आइडेंटिफाई द बोन। पहली बात तो ये आपके फोर लिम्ब से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। अब बताइए कौन सा होगा बच्चों? देखो रेड, ये अल्ना वाली है ना, आपकी रेडियस वाली यहां से पास हो रही है, रेडियस वाली ये रही, ऊपर वाली क्या है? Humerus, carpals, metacarpals and phalanges digits, ठीक है। अब बताइए, ये स्केलेटल मसल का डायग्राम है, identify the label part and select the incorrect option. ध्यान से पढ़ना, बच्चे क्या करेंगे, सेलेक्ट वाला इनकरेक्ट पे आप टिक करिए। जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है ना, इनकरेक्ट पे टिक करिए, इनकरेक्ट पे टिक करिए, उसके बाद आपको क्या होगी, चीजें समझ में आएंगी।
बताइए। <clears throat> ए है आपका मायोफाइब्रिल, कंटेन एक्टिन, फिर ठीक है। Z line anchors actin filament, ठीक है। H zone region, sarcoplasmic reticulum functional unit है, नहीं, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम तो रिजर्वियर ऑफ कैल्शियम है। Functional unit of muscle contraction क्या होता है? सार्कोमेयर। असर्शन रीजन, चलिए, अब muscle fibre contract when calcium ions bind to troponin exposing the active site as ATP hydrolysis provide the energy for the contraction cycle by causing myosin to move actin. अब पढ़ के क्या समझ में आ रहा है आपको कि भाई आपका जो एक्सप्लेनेशन है, जो रीजन है वो एक्सप्लेन कर रहा है ना कि जो ये बाइंडिंग वाली है, जब एटीपी का हाइड्रोलाइसिस होगा, जब एनर्जी का यूजेज होगा, तभी तो एक्टिन आपके मायोसिन के साथ आके जुड़ेगा। Red muscle fiber adapted for sustained contraction and contain high density of mitochondria. Myoglobin in red muscle fiber store oxygen, providing a sustained source of energy for muscle contraction. बताइए, इसको पढ़ें तो भाई हाई एनर्जी क्यों है? क्योंकि उसको बार-बार सस्टेन्ड सोर्स पे जाना पड़ रहा है ऑक्सीजन की यूटिलाइजेशन पे। यस, एक्सप्लेनेशन है। Tendons are tough, flexible bands of fibrous connective tissue that connect muscles to bone. Tendons store energy during muscle contraction and release it rapidly to increase the force of muscle contraction. अब अगर आप इसको देखोगे तो दूसरा वाला तो इनकरेक्ट है ना, कहां से फोर्स बढ़ाएगा, पर पहला वाला तो सही है। During muscle contraction, dash filament slide over dash filament, causing the sarcomere to shorten. This process is mediated by the protein. बड़ा आसान सा बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। हम्म, देखो पता है आपको, बिल्कुल अच्छे से पता है कि कौन सा किसके ऊपर जाएगा, एक्टिन मायोसिन पे जाएगा, तो मायोसिन एक्टिन पे नहीं, ट्रोपोनिन नहीं, ये नहीं, एक्टिन मायोसिन पे जाएगा और कौन सा प्रोटीन हेल्प कर रहा है, ट्रोपोनिन। ठीक है। In the human skeletal system, the dash bone is the longest and located in the longest कौन सी होगी? सबसे होती है फीमर, थाई वाली, मैंने आपको बहुत बार बताया था। The dash is a tough band of connective tissue that connects muscle to bone. Hmm.
मसल टू बोन को कौन कनेक्ट करेगा? टेंडन कनेक्ट करेगा। नाउ मैच दी कॉलम करिए, बताइए। Tendon attaches muscle to bone, मतलब वन का थ्री, अगर वन का थ्री है तो फिर इनको हटा दीजिए, ठीक है। उसके बाद और कैसे मैच करेंगे आप लोग? टू का फोर होगा, थ्री का वन होगा और फोर का टू होगा। चलिए, match the following types of muscles with their respective characteristics. Skeletal muscle में क्या होता है? स्ट्राइटेड अपीयरेंस। तो अगर सी का वन है तो कट दीज टू ऑप्शन, ये कोई मतलब ही नहीं होगा, निकलेगा ही नहीं आंसर इसमें से। फिर स्मूथ ए का थ्री, विसरल कार्डियक टू, तो three to one. Which of the following statements are correct regarding skeletal muscle? पढ़िए और बताइए क्या होगा। Muscle bundle held together by fascicle, नहीं, फैशिया से होता है। Sarcoplasmic store house of calcium बिल्कुल करेक्ट है। स्ट्राइटेड अपीयरेंस एक्टिन बिल्कुल है। एम लाइन कॉन्ट्रेक्टाइल गलत, तो सिर्फ बी और सी ही सही है। नाउ अब बताइए, ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। इसमें क्या होगा? कार्टिलेजिनस ए का टू होगा, तो ये गलत है। उसके बाद आपका बी का फोर होगा, बिल्कुल बिटवीन ह्यूमरस। सी का वन होगा और डी का आपका थ्री होगा, between carpal and metacarpals of thumb, ठीक है। Which of the following is present between adjacent bones of vertebral column? जैसे ये वर्टिब्रल कॉलम है, ठीक है। अब इन्होंने कहा है कि adjacent bones of vertebral column, हम्म, आपको अभी भी इसमें फ्लेक्सिबिलिटी दिखानी है, आपको अभी भी इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी दिखानी है। तो अगर फ्लेक्सिबिलिटी दिखानी तो क्या डालोगे? कार्टिलेज, क्योंकि ये प्लायबल एंड सॉफ्ट है, ठीक है। Which of the following is a correct match for disease and its symptoms? Hmm.
बताइए, करेक्ट बताइए। टिटनी के साथ हाई लेवल कैल्शियम नहीं, माइस्थीनिया ग्रेविस जेनेटिक डिसऑर्डर नहीं, muscular dystrophy auto immune disorder. पर अगर आप आइटिस को एंड में देख रहे हैं तो यहां पर क्या होगा? इन्फ्लामेशन, इन्फ्लेम्ड जॉइंट, बिल्कुल सही है। Given below are two statements, ठीक है, असर्शन अब आपको बताना है। Osteoporosis characterized by decreased bone mass and increased chance of fractures, ठीक है। Common cause of osteoporosis is increase level of estrogen, ये कॉमन कॉज है। हम्म, बताइए, ये कॉमन कॉज नहीं है, फर्स्ट वाला सही है और आर इज नॉट करेक्ट। ये कॉमन कॉज नहीं है, कॉजेज तो बहुत अलग अलग हैं, सिर्फ फीमेल्स में देखा जाए तो इसको कॉमन कॉज बोल सकते हैं। नाउ अगेन दो स्टेटमेंट पढ़िए। हम्म, देखिए ऑटो इम्यून डिसऑर्डर में जो हमारी खुद का डिफेंस है वो सेल्स को खाता है, बिल्कुल ठीक है। Rheumatoid arthritis is a condition where body does not attack cell cell, ये तो गलत है, जबकि रूमेटॉइड आर्थराइटिस भी एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। तो statement one is correct and two is incorrect. Chronic autoimmune disorder affecting neuromuscular junction leading to fatigue, weakness and paralysis of skeletal muscle. Chronic सबसे पहले तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर और उसके बाद इतनी सारे सिम्टम्स, ये कौन सी बीमारी थी बच्चों? इट इज म्यास्थीनिया ग्रेविस, क्योंकि यहां पर आपकी वीकनिंग हो रही है मसल की, वीकनिंग से आप पकड़ेंगे इसको। चलिए अब मिलाइए। देखो यहां पर अगर वर्टिब्रल कॉलम की बात करें तो कार्टिलेजिनस जॉइंट्स होते हैं, तो अगर डी का वन है, ठीक है, उसके बाद क्रेनियम फाइब्रस जॉइंट बी का three, hmm, sternum flat bone two, scapular triangle, तो फोर थ्री टू वन किसमें आएगा? ये लास्ट वाले में, ठीक है। अब मैच दी कॉलम करिए फिर से। गाउट का मतलब क्या होता है? Accumulation of uric acid crystals, ठीक है। उसके बाद हम्म, और मिलाइए। ऑस्टियोपोरोसिस बी का वन हो सकता है इससे। फिर tetany low level of calcium two, then आपका डी का क्या है? Muscular dystrophy genetic, yes this one. Match the following columns and select the correct option. बताइए, हम्म, बताइए। देखो floating ribs does not connect with the stem. अब अगर आप ए को फोर देखोगे तो बाकी सबको काट दो ऑप्शन। अब क्या करो, ऑप्शन से तुम आंसर को निकालो। क्या बी का थ्री होना चाहिए? होना चाहिए भाई, तुम ऐसे ही देख के निकाल सकते हो। सी का वन, यस, एंड डी का टू, यस, दिस वन। ठीक है, आ गई बात समझ में। Now select the correct option. Each rib is a flat thin, अब आपको करेक्ट निकालना है। क्या each rib is a flat thin bone है? क्या सारी रिब्स थोरेक्सिक वर्टिब्रे से कनेक्टेड है? Seven pair of vertebrosternal, three pairs of vertebrochondral and two pairs, eight nine ten pair of ribs articulate directly, या इलेवन ट्वेल्व। अब आप खुद सोचो, जब हम रिब का बनाते हैं, ये, ये हम लोग ये जो पूरा रिब केज बनाते हैं, अगर आप इसको रफ वर्क में बनाओगे तो कैसे निकालोगे इसका आंसर? हम्म, बताओ। देखो वेंट्रली आप उसको डॉर्सली नहीं कर सकते थोरेक्सिक से, ठीक है। अगर आप सेवन पेयर ऑफ वर्टिब्रो, थ्री पेयर ऑफ वर्टिब्रो और टू पेयर्स ऑफ वर्टिब्रल कह रहे हैं, फिर आप एट नाइन टेंथ बोल रहे हैं कि वो आर्टिकुलेट होती है डायरेक्टली स्टर्नम से, और इलेवन ट्वेल्थ में हाइलिन नहीं, इसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई मिस्टेक आ रही है। लेकिन अगर आप टू को देखें तो ये बिल्कुल सही ऑप्शन है इसके लिए। Which of the following muscular disorder is inherited, मतलब मदर फादर से जेनेटिकली मिलेगा आपको। हम्म, it is muscular dystrophy. Calcium is important in skeletal muscle contraction because it, hmm, देखो कैल्शियम क्या करता है, आपको ये पता है कि ये जो ट्रोपोनिन है इसकी अनमास्किंग करेगा ना, bind to troponin to remove the masking of active site actin for myosin. ये एक्टिन को बोलेगा जाइए कनेक्ट हो जाइए, ठीक है। The pivot joint between atlas and axis, जो आपका फर्स्ट एंड वर्टिब्रे है, ठीक है, क्या होगा बच्चों बताइए भाई। आप मुझे एक बात बताओ कि ये किस टाइप का है, आप थोड़ा दिमाग लगाओ कि पाइवट जॉइंट किस कैटेगरी में आता है, साइनोवियल जॉइंट में। चलो, out of X pairs of ribs in human only Y pairs are true ribs, select the option that correctly matches the value of X and Y. मैं कह रही हूं कि आपको टोटल एक्स रिब्स बतानी है और कौन सी वाली ट्रू रिब्स है वो बतानी है। तो आपको ये बहुत अच्छे से पता है कि भाई बारह पेयर होती हैं और सात जुड़ी हुई रहती हैं, तो ना यहाँ बारह है ना बारह है, या पांच गलत है, तो बारह सात, ठीक है। चलिए अब हम लोग न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के प्रैक्टिस क्वेश्चंस देखते हैं। देखिए जब भी हम न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के माइंड मैप या क्विक रिवीजन करते हैं तो हम ये कहते हैं कि it is related to neuron और नर्व सेल। नर्व सेल के बच्चों कितने पार्ट आते हैं आपके? डेंड्राइट्स, साइटॉन एंड एक्सॉन, ठीक है, डेंड्राइट्स, साइटॉन एंड एक्सॉन, और ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हैं इसके न्यूरॉन के, ठीक है। ये वाला अगर हम डायग्राम फॉर्म करें, ठीक, ये तो ये क्या है? डेंड्राइट्स। हम्म, इसमें डेंड्राइट्स कौन से हैं? ये वाले, ये साइटॉन और ये है एक्सॉन। ये एक्सॉन आपकी आ, क्या कह सकते हैं, फाइबर।
एक्सॉन एंडिंग्स, ठीक है। और ये एक्सॉन, ये एंडिंग हो गई, ये बल्ब हो गया। अब आपको बहुत अच्छे से पता है कि मसल और न्यूरॉन को न्यूरोमस्कुलर जंक्शन कहेंगे, लेकिन न्यूरॉन न्यूरॉन के साइनेप्स। तो हम लोग जब न्यूरॉन्स के बारे में बात करें तो हम ये कह रहे हैं कि हमारे पास सेंट्रल नर्वस सिस्टम है जो कि ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड से बना हुआ है, जो कि बच्चों ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड का कॉम्पोस्ट है। डन। उसके बाद यही central nervous system peripheral nervous system को डिराइव करता है कि ऐसी नर्व्स जो कि ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड से निकल रही है, तो ब्रेन से क्रेनियल नर्व्स एंड आपका स्पाइनल कॉर्ड से स्पाइनल नर्व। अब जो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है वो अपने आप को डिवाइड करता है टू में, सोमैटिक नर्वस सिस्टम, उसके बाद ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। ठीक है, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम फिर से अपने आप को टू पार्ट्स में डिवाइड करता है, सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक। ठीक है, सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक। डन। उसके बाद क्या होगा बच्चों, देन uh, ये सारी बातें हो गई। देन अगर हम लोग देखो जो आपके सिलेबस में है उसमें क्या था आपका, इफ वी कंसिडर ब्रेन, तो brain has three parts, fore brain, mid brain and Hind brain, fore brain, mid brain and hind brain, ठीक है। अब फोर ब्रेन के क्या है, थ्री पार्ट्स हैं, सेरिब्रम, ठीक है, नहीं ये वाला ऐसे, हाँ, फोर ब्रेन के क्या है, cerebrum, thalamus and hypothalamus. Mid brain में आप जानते हैं कि सिर्फ दो ही पॉइंट बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं, एक तो सेरिब्रल एक्विडक्ट और कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमाइना, जो चार तरीके के ऐसे लॉब्यूलेटेड स्ट्रक्चर्स इसमें दिखते हैं। तो चलिए लिख लेते हैं, जेमाइना एंड सेरिब्रल एक्विडक्ट, ठीक है। हाइंड ब्रेन में क्या है, सेरिबेलम, मिनिएचर सेरिब्रम बोलते हैं, ठीक है, पॉन्स, ऑब्लोंगेटा, ठीक है, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। अब देखो ओवरऑल जो ये सारे फंक्शनिंग्स हैं, हम कह रहे हैं ये हमारे बॉडी का बैलेंस, हियरिंग, पोस्चर, सब कुछ कनेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पर थिंकिंग, इमोशंस, फीलिंग्स, एंजाइटी, ये सारी चीजें हो रही हैं। एंड हाइपोथैलेमस तो आपके केमिकल में भी अभी बहुत ज़्यादा काम आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स भी होंगे, ठीक है। डन, इज इट क्लियर? चलिए, सेंस ऑर्गन्स तो आपके सिलेबस से हट ही गए थे। तो अगर चलो, अगर हम लोग ये कुछ बात करें कि when we deal with the types of nerve fibres, तो हम ये कहते हैं ये सेंस ऑर्गन्स है। सेंस ऑर्गन्स अगर कोई भी स्टिमुलस ब्रेन को देंगे तो वो किससे देंगे? सेंसरी न्यूरॉन से। S for sense organ, S for sensory neuron, किसको देंगे? ब्रेन को देंगे। अब अगर ब्रेन इसको आगे ऑर्गन तक भेजेगा, जैसे कोई मसल तक भेजेगा, तो मोटर न्यूरॉन, तो M for motor and M for muscle.
ठीक है, तो यहाँ पर जब हम साइनेप्स के बारे में बात करते हैं, when we discuss about synapse, what do you mean by synapse? Synapse is the connection, junction between two neurons, between two neurons. ठीक है, अब जो इसमें फर्स्ट न्यूरॉन होगा वो क्या कहलाएगा? प्री साइनेप्टिक न्यूरॉन। ठीक है, और जो सेकंड होगा वो होगा पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन। अब ये भी क्या है, दो तरीके के हैं, <clears throat> electrical and chemical. Electrical and chemical. Electrical में क्या है कि जो दो आपकी साइनेप्टिक मेम्ब्रेन है या जो दो न्यूरॉन्स हैं उनके बीच में बहुत कम गैप होता है या होता ही नहीं है, no gap between pre and tick neurons. आ गई बात समझ में? Gap between, gap between pre and post. Done, is it clear? Got my point? चलिए, यहां पर आपका रिलीज ऑफ न्यूरो ट्रांसमीटर है, रिलीज ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर है। ठीक है, यहां पर डायरेक्ट, डायरेक्ट ट्रांसमिशन। अब देखो, अगर हम ये अपना रेस्टिंग एक्शन पोटेंशियल या फिर आपके जनरेशन कंडक्शन और की इंपल्स की बात करें, जनरेशन एंड Conduction of nerve impulse, ठीक है। तो क्या होता है, रेस्टिंग पोटेंशियल, एक्शन पोटेंशियल के बारे में बात करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, ये प्लस मानते हैं, इसको माइनस मानते हैं, फिर चार्ज क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो ये इस तरीके से मूवमेंट करती है। आपको पता है कि एक्सॉन के ऊपर आपके पास ये क्या होते हैं, नोड्स ऑफ रैनवियर। क्या होते हैं बच्चों, नोड्स ऑफ रैनवियर। तो इस पे क्या होता है, जंपिंग कंडक्शन होता है, जिसको साल्टाटेटरी कंडक्शन भी कहते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने जैसे गेट्स देखे, K plus channels, Na plus channels, K plus channels, Na plus channels, ठीक है, इज इट क्लियर? ठीक है, और के प्लस पंप, ठीक है। चलिए चलिए let's do the practice question. Which of the following neurotransmitter is inhibitory in function? जो चीजों को इनहिबिट करेगा वो कौन सा होगा बच्चों? इट इज गाबा, क्योंकि ये तो सारे इनिशिएट करते हैं। The structure responsible for maintaining balance and posture in humans, अभी तो देखा था cerebellum. The autonomic nervous system is divided into two main parts. Which of the following is not one of these parts? Hmm, बताइए। देखिए autonomic into two main part, which of the following is not one of these part, बताइए। देखिए इसमें एक ऑड वन आउट आंसर निकलेगा कि देखो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम तो इटसेल्फ ऑटोनॉमिक ही बना रहा है ना, तो एंटेरिक नर्वस सिस्टम हुआ ना। Which part of the brain responsible for regulation of hunger, thirst, body temperature? Body temperature पे तो आपको खुद को पता है, बिना सोचे समझे हाइपोथैलेमस पे ही जाना है।
The nerve cell that carry impulse from receptors to CNS. To CNS, sensory, क्योंकि आपको पता है कि sense organs always blessed with receptors. ठीक है। The chemical messenger released by the axon terminal of neuron is called, क्या होगा? It is, yes, it is neurotransmitters. ये रिलीज होता है ना, जैसे ये एक्सॉन बल्ब हो गया, फिर ये वेसिकल्स हो गए, तो ये ACH रिलीज होगा ना यहाँ पर, ये सार्को, सार्कोलीमा पर भी हो जाता है और आपके न्यूरॉन पे भी होगा। Which of the following is not a function of spinal cord? Not a function of spinal cord. Conducting nerve impulse, integrating reflexes, ठीक है, transmitting sensory, producing CSF, नहीं, ये नहीं होगा। Parkinson's disease is caused by a deficiency of which neurotransmitter? Which neurotransmitter? It is dopamine, क्योंकि जो satisfaction and feeling के लिए आता है। Which part of the brain is responsible for the coordination of voluntary movements and balance? बताइए। And balance, yes, it is cerebellum. The gap between two neurons where neurotransmitters are released, it is synapse. और दूसरी मेम्ब्रेन्स पे भी क्या होते हैं? रिसेप्टर्स। ठीक है। The part of the brain that plays a roles in the regulation of sleep wake cycle and consciousness. बताइए। Sleep wake cycle and consciousness पे कौन होगा? सेरिबेलम, सेरिबेलम कौन होगा?
हम्म, यार ये तो बड़ा आसान सा है, आप खुद ही बता सकते हो। कहाँ sleep wake cycle pineal gland किधर वाले एरिया में है? सेरिबेरम, सेरिब्रम ना। Which of the following is not a function of hypothalamus? Hypothalamus का ये फंक्शन नहीं है। हम्म, देखो ये इससे मिलता जुलता दिख रहा है क्या आपको? देखो हमने कहा कि सेरिब्रम है तो वो कॉन्शियसनेस पे कर रहा है, अब ये body temperature, hunger, thirst, sleep, voluntary movement का कोऑर्डिनेशन है, तो ये दोनों जुड़े हुए क्वेश्चन है। The central nervous system consists of, nerve वाला पार्ट तो हो ही गलत जाएगा, odd one out answer. Which of the following is a function of cerebrum? ये काम सेरिब्रम करता है। हम्म, ये काम सेरिब्रम करता है, बताइए। नो, ये तीनों क्या है? ये तो मेनली इसके मतलब हाइपोथैलेमस के आते हैं, पर हम ये कह रहे हैं कि प्रॉपरली जो सेरिब्रम करेगा वो तो उसके पार्ट्स करेंगे, पर मेन क्या है? Processing of sensory information. The part of the brain that relays sensory information to the cerebral cortex is hmm, thalamus. The process by which a nerve impulse jump from one to another, ठीक है, तो देखो यहाँ पर कंटिन्यूस कंटिन्यूस वर्ड तो पहले ही फिल इन द ब्लैंक्स में कट जाएँगे, साल्टाटेरी होगा, ठीक है। This type of conduction is much faster than this. Insulation provided by myelin sheet uh, increases the speed of nerve impulse transmission by forcing the impulse to jump from node to node is a process known as, बताइए क्या होगा? हम्म, देखो हम ही कह रहे हैं कि यहाँ पर भी ये जंप कर रहा है फ्रॉम नोड टू नोड, तो यहाँ पर भी साल्टाटेरी आएगा, तो ये गलत है, तो saltatory continuous and saltatory. The neurotransmitter is released at the neuromuscular junction. अब कौन सा न्यूरोट्रांसमीटर होगा? एसिटिक एसिड तो कतई नहीं होगा, तो सीओडी को काट दो। Where it bind to receptor on the muscle fiber lead to dash enzyme acetylcholinesterase break down acetylcholine into dash and choline, terminating the muscle contraction. Very easy question, पढ़ने में डिफिकल्ट है पर बहुत आसान है भाई। किसमें तोड़ेगा? एसिटाइलकोलिन कॉन्ट्रैक्ट करेगा और एसिटिक एसिड में।
Part of brain coordinate voluntary movement, posture, balance, dash. It receives input from dash and sends output to spinal cord and muscles. The dash is also involved in motor learning and adapting to new movement. Simple है, fill in the blank वाला क्वेश्चन. कौन सा होगा? Part of brain coordinate with is cerebellum. Posture balance, it receive input from cerebrum, involved the spinal cord also involved in motion adapting to new movement. So it is the third वाला ऑप्शन. एक बार और मैच कर लेते हैं, कहीं हम गलत तो नहीं है। हाँ, assertion reason, medulla oblongata control vital functions such as breathing, heart rate, blood pressure, as it contains center for regulating autonomic and relays information. हाँ, ये देखो, ये इसको एक्सप्लेन कर रहा है ना कि ये क्यों कंट्रोल कर रहे हैं इसको, क्योंकि इसके पास इसके सेंटर है। Acetylcholine is a neurotransmitter released as neuromuscular junction. It initiates an action potential in the muscle fiber leading to muscle contraction. Hmm? Yes, it is true. क्यों रिलीज किया जाता है? जिससे कि एक्शन पोटेंशियल दूसरी न्यूरॉन में जाए। The part of human brain that helps in regulation of sexual behavior, excitement, pleasure, reggae, fear, etc. Hmm? It is limbic system and hypothalamus. ये लाइन टू लाइन एनसीईआरटी में है। How do parasympathetic neural signal affect the working of heart? Hmm? बताइए। पैरासिम्पैथेटिक इमरजेंसी से बाहर लाओ, ठीक है, तो इंक्रीज नहीं होगा, इंक्रीज वाले तो टर्म ही हटा दीजिए। Reduce both heart rate and cardiac output. चलिए, diagram showing axon terminal and sinus, बिल्कुल एनसीईआरटी का डायग्राम है। बताइए, identify correctly at least of A and D. हम्म, बताइए। हम्म, is A is a receptor? Yes, A is a receptor, ठीक है। एंड सी क्या है आपका? वेसिकल है, पर सी न्यूरोट्रांसमीटर नहीं है, डी के प्लस नहीं है, ठीक है students, and A is not a neuro, तो the correct option is B.
A person entering an open room suddenly find a snake in front of and opening the door. Which one of the following is likely to happen in this neurohormonal control system? Gate खोला और सांप दिख गया। Emergency condition, emergency condition, sympathetic, गलत गलत, ठीक है। अब इन्होंने बोला है कि सिंपैथेटिक हार्मोन्स कॉर्टेक्स से रिलीज करता है, गलत, मेड्यूला से करता है। The nerve center which control the body temperature and urge for eating. Body temperature जहां पर भी आता है ना बच्चों, सीधे से आता है hypothalamus. During the propagation of nerve impulse, the action potential results from the movement of, ये आपको बहुत अच्छे से पता है, रफ वर्क करिए और आंसर बताइए। भाई आपको पोटेंशियल चेंज करना था तो हमने Na प्लस गेट को खोला था ना कि वो ECF से ICF में आ जाए। मैच दी कॉलम बताइए। हम्म, इसमें क्या होगा? इसमें आपका फर्स्ट का सेकंड होगा सेरिब्रल कॉर्टेक्स। बाइपोलर न्यूरॉन किसमें होते हैं? रेटिना ऑफ आई। माइलिनेटेड होते हैं स्पाइनल नर्व में और फर्स्ट में। तो ये identify the region of human brain which has pneumotaxic centre. अब देखो तो ट्रिक से पता चला, पी से पी रेस्पिरेटरी रेट, ये तो सोचना ही नहीं है, पी से पी था हमारा ट्रिक, पॉन्स वाले एरिया में रिदम मेंटेन करेगा। Select the incorrect statement regarding synapse. गलत स्टेटमेंट बताना है साइनैप्स से रिलेटेड। मेम्ब्रेन प्रॉक्सिमिटी होती है इलेक्ट्रिकल में, ठीक है। Electrical current flow directly from one neuron to another across the electrical, ठीक है। केमिकल यूज न्यूरोट्रांसमीटर, ठीक है। पर impulse transmission across a chemical is faster, नहीं, इसमें तो स्लोअर होगा ना, ये यहां पर स्लोअर होगा, ठीक है। Which part of the brain is responsible for thermoregulation, temperature? Again hypothalamus. Nissl body are composed of, Nissl body है, ग्रैन्युलेटेड है, रफ है, तो रफ वाला पार्ट आ गया इसमें। Which of the following structures or regions is incorrectly paired with its function? Incorrect है, इनकरेक्टली पेयर्ड है, बताइए।
कॉर्पस कैलोसम जो सेरिब्रल हेमिस्फीयर को बांधता है, ठीक है। Medulla oblongata control respiration CVS होते हैं। हाइपोथैलेमस रेगुलेशन टेम्परेचर, ठीक है। क्या लिम्बिक सिस्टम फाइबर ट्रैक्स को इंटरकनेक्ट करता है? No, it is assisting the hypothalamus. Receptor sites for neurotransmitters are present in, yes, it is on postsynaptic membrane. ठीक है। Myelin sheet is produced by, myelin sheet is produced by Schwann cell and oligodendrocyte. Schwann cell तो करेंगे पर एस्ट्रोसाइट नहीं करेंगे, और ये दोनों तो ऑड वन आउट है। Which of the following regions of the brain is incorrectly paired with its function? Incorrectly paired है बच्चों, इनकरेक्टली। कॉर्पस कैलोसम कम्युनिकेशन करेंगे करेंगे, सेरिब्रम कैलकुलेशन के लिए, मेडुला होम्योस्टेटिक, लेकिन cerebellum is not for language composition, mainly it is with आपका पोस्चर एंड बैलेंस के लिए। Injury localised to the hypothalamus would most likely to disrupt. अगर हाइपोथैलेमस को कोई इंजुरी हो जाए तो क्या दिक्कत हो जाएगी? शॉर्ट टर्म मेमोरी नहीं, कोऑर्डिनेशन नहीं, एग्जीक्यूटिव नहीं, रेगुलेशन ऑफ बॉडी टेम्परेचर। हम अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन नहीं कर पाएंगे। ठीक है बच्चों, आ गई बात समझ में? अब आता है बच्चों आपका केमिकल कोऑर्डिनेशन एंड इंटीग्रेशन। हम ये कहते हैं कि ये पूरा का पूरा नर्वस सिस्टम से इंटीग्रेटेड है, पर नर्वस सिस्टम हर जगह नहीं जा सकता। नर्वस सिस्टम फास्टर होता है, शॉर्ट रिस्पॉन्स बस थोड़ी देर के लिए होता है। जब आपको स्लोअर और लॉन्ग टर्म रिस्पॉन्स चाहिए तो आपको एंडोक्राइन ग्लैंड्स की हेल्प लेनी पड़ेगी। एंडोक्राइन ग्लैंड्स की हेल्प लेनी पड़ेगी। वो ऑर्गन जो स्पेशलाइज हो जाते हैं हार्मोन सिक्रीशन में, उनको क्या बोलते हैं? एंडोक्राइन ग्लैंड। अब होता क्या है कि एक तो ये ग्लैंड क्या होते हैं? डक्टलेस, तो अपने सिक्रीशंस को किस में डालेंगे? Directly into blood.
Directly inside the blood. और, और बच्चों और बताइए, डायरेक्टली इनसाइड द ब्लड और क्या कह सकते हैं? दूसरी बात ये है कि ये जो ग्लैंड्स होते हैं ये spread all over the body है, ठीक है, और ये क्या है? ओनली हार्मोन प्रोडक्शन, ठीक है, आ गई बात समझ में। अब दूसरी बात क्या है कि जब भी हम हार्मोन्स के बारे में बात करते हैं तो होता क्या है, सबसे पहले they are present in trace amount, present in trace amount, ठीक है, प्रोटीनेशियस हो सकते हैं, पेप्टाइड वाले हो सकते हैं, मतलब थोड़े कम अमीनो एसिड्स हैं, प्रोटीनेशियस में बहुत ज़्यादा हैं। और, और क्या हो सकते हैं बच्चों, हम्म, और क्या हो सकते हैं, स्टेरॉइड, अमीनो एसिड डेरिवेटिव्स, ठीक है। अब देखो, अगर आप एंडोक्राइन ग्लैंड्स के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले आता है हाइपोथैलेमस। देखो हाइपोथैलेमस आपका ब्रेन का पार्ट है, वो एक ब्रेन का पार्ट है, वो इसका पार्ट नहीं है आपकी एंडोक्राइन सिस्टम का। लेकिन हाइपोथैलेमस में कुछ सेल्स जो न्यूरॉन्स होते हैं वो न्यूरोसिक्रीटरी हो जाते हैं, जो कि हार्मोन्स का क्या करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं। न्यूरोसिक्रीटरी सेल्स डायरेक्टली किससे जुड़े हुए रहते हैं, किसको कंट्रोल करते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड को, ठीक है। कौन से दो हार्मोन्स को बनाएंगे ये, एडीएच, एंटी डायूरेटिक हार्मोन, ठीक है, और वेसोप्रेसिन, सॉरी ऑक्सीटोसिन। एडीएच का ही दूसरा नाम वेसोप्रेसिन है, ठीक है बच्चों, डन, इज इट क्लियर, आ रही है बात समझ में? अब कौन से कौन से ग्लैंड्स हैं, जैसे पिट्यूटरी है, पिनियल ग्लैंड है, ठीक है, पिनियल ग्लैंड है, और थायराइड ग्लैंड है, पैराथायरॉयड ग्लैंड है, थाइमस ग्लैंड है। आ रही है बात समझ में? हम्म, then adrenal gland, pancreas, adrenal gland, pancreas, then आपकी गोनाड्स, मेल्स में टेस्टिस एंड फीमेल्स में ओवरीज। ठीक है, यहां पर आप हाइपोथैलेमस भी लिखिए। हाइपोथैलेमस आपकी बॉडी का सुप्रीम कमांडर है, पिट्यूटरी ग्लैंड मास्टर ग्लैंड है, ये इसको कंट्रोल करेगा, ये इसको और पिट्यूटरी सबको कंट्रोल करता है। ठीक है, तो हमें कहते हैं पिट्यूटरी और पिनियल क्या है, ब्रेन वाले हिस्से में है। ठीक है, और आपके, अ, जो थायराइड पैराथायरॉयड है, थाइमस है थोरेक्स वाले में, एड्रीनल एब्डोमन, पैंक्रियास एब्डोमन, ये एब्डोमिनल या थोड़ा सा उससे नीचे। ठीक है, अब आपको पता है पिट्यूटरी ग्लैंड के देख लेते हैं कौन से हार्मोन्स बनाएंगे। सबसे पहले ग्रोथ हार्मोन, सबसे पहले क्या है ग्रोथ हार्मोन, फिर आएगा आपका प्रोलैक्टिन, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है, देन एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन। आ गई बात समझ में? फॉलिक्यूलर stimulating hormone, hmm, luteinizing hormone, ठीक है, डन। अब देखो ये जो सारे हॉर्मोन्स होते हैं ये अलग-अलग ग्लैंड्स पे एक्ट करके उन्हें भी यही मैसेज देते हैं कि आपको क्या करना है, कोई ना कोई काम करना है, ठीक है। दूसरी बात कहते हैं, आपको बहुत अच्छे से पता है कि जो हॉर्मोन्स होते हैं वो नॉन न्यूट्रिएंट्स होते हैं। ये अगर आते हैं बॉडी में तो हमें कोई भी एनर्जी नहीं मिलेगी, बस मेटाबॉलिज्म कंट्रोल होगा, ठीक है। आ गई बात समझ में। अब देखिए पिट्यूटरी के क्या है, आपको बहुत अच्छे से पता था, पार्ट्स हैं, anti, anterior pituitary and posterior, ठीक है। अब अगर हम और देखें, पिनियल ग्लैंड कौन से हार्मोन बनाते हैं, मेलाटोनिन, ठीक है। एडीएच वैसोप्रेसिन हमने देखा ही था। मिडल वाला एमएसएच बनाता है, मिडल वाला क्या होगा, middle lobe of pituitary, MSH, melanocyte stimulating hormone है। थायराइड कौन से बनाते हैं, थायराइड आपके बनाते हैं T three and T four, ठीक है। अच्छा एक चीज और लिखी, हाँ ये मैंने लिख दिया ना, हम्म, पैराथायरॉयड, पैराथॉर्मोन, ठीक है, पैराथॉर्मोन। देन आपका, आ, एड्रीनल, ये तो आपने अभी पढ़ा, epinephrine, nor epinephrine, adrenaline, nor adrenaline, adrenaline. और, और बताइए बच्चों, और क्या क्या होगा। हम्म, अ, अच्छा अगर हम लोग पैंक्रियाज के बारे में बात करें तो पैंक्रियाज में क्या होते हैं बच्चों, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, Islets of Langerhans. ये कौन से बनाएंगे? अल्फा बीटा गामा थीटा, जिसमें दो मेनली हम लोगों को देखने हैं। कौन से कौन से? इंसुलिन और ग्लूकेगॉन। इंसुलिन और ग्लूकेगॉन, जो दोनों ब्लड ग्लूकोज लेवल को क्या करेंगे? मेंटेन करेंगे, ठीक है। देन आपको बहुत अच्छे से पता है क्या आएगा, यस गोनैड। अच्छा, थाइमस क्या बना रहा था? Thymosin, maturing of T lymphocyte. Done. Gonads में यहां पर टेस्टीज बनाएंगी टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, एंड ओवरीज ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन। आ गई बात समझ में? डन। चलिए let's solve the questions. Which hormone is responsible for the contraction of gallbladder? कुछ एक्स्ट्रा हार्मोन्स भी थे, चलो वो भी बता देती हूँ। कौन से कौन से थे? Cholecystokinin, GIP, gastric inhibitory peptide, ठीक है, गैस्ट्रिन भी था, सिक्रीटिन भी है, ठीक है। Now, which hormone responsible for contraction of gallbladder? Yes, it is cholecystokinin. Which of the following is not the function of thyroid gland? Hmm? Metabolism, yes. Calcium homeostasis, yes. Development of harm. Blood pressure, नहीं. Which hormone is responsible for the growth and development of mammary glands during pregnancy? During pregnancy. बताइए, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कौन करेगा? हम्म, It is progesterone, mammary gland, क्योंकि क्या है ये प्रेगनेंसी को फेवर करते हैं। P for pregnancy, P for progesterone.
Which hormone responsible for mobilization of glucose from glycogen in the liver? ध्यान से बताना। हम्म, हमने कहा mobilisation glucose from glycogen, it is glucagon. बढ़ाना है ना, ब्लड में बढ़ाना है। Which gland is known as the master gland? अभी मैंने बताया था पिट्यूटरी, है ना। और which hormone is responsible for the regulation of blood calcium level? बताइए ब्लड में कैल्शियम लेवल कौन मेंटेन करेगा? It is PTH, parathyroid hormone. Which, uh, hormone responsible for the regulation of sleep wake cycle? Circadian, 24 hour circadian rhythm. It is melatonin from pineal gland. Which hormone responsible for fight and flight response? Emergency, emergency. Hmm? It is adrenaline. Medulla part से. Which hormone responsible for regulation of reabsorption? Hmm? ये तो हमने एक्सक्रीटरी में भी किया था। हम्म? It is ADH. हम चाहते हैं कि यूरिन हमारी कॉन्सेंट्रेटेड हो, वो डाइल्यूटेड नहीं हो। Now, which hormone responsible for stimulation of milk ejection during breastfeeding? It is oxytocin. Now, which hormone is responsible for the regulation of blood glucose level by promoting the uptake of glucose by the cells? Cell से निकाल रहे हो आप, सेल से निकाल रहे हो। हम्म? अपटेक मतलब एक्चुअली अपटेक का मतलब ये है कि आप सेल को दे रहे हो इंसुलिन, मतलब ब्लड में कमी कर रहे हो। Which hormone responsible for maintaining and development of male secondary sexual? Testosterone. Which hormone responsible for the regulation of body response to stress including release of increase of blood glucose level? It is cortisol na, glucocorticoid.
Which hormone responsible for regulation of menstrual cycle and pregnancy? Hmm? देखो अगर रेगुलेशन की बात करें पर प्रेगनेंसी भी डाल दिया तो प्रोजेस्ट्रॉन, क्योंकि ईस्ट्रोजन भी तो करता है। Which hormone responsible for stimulation of RBC production in the bone marrow? RBC, erythropoietin, poietin, ये तो दिख के ही बता रहा है। Insulin is released from pancreas in response to high blood glucose level. As insulin helps in the uptake of glucose by cell, thereby reducing blood glucose level. Yes, both assertion reason are related. ये तो बस समझ में ही आ रहा है। Thyroid hormone regulate the BMR in the body as thyroid hormone stimulate the breakdown of fat, protein and carbohydrate to release energy. Hmm? हाँ भाई देखो, जब तक ये सेल में इसको बर्न नहीं करेंगे, यही तो मेटाबॉलिज्म है। Adrenaline is released during the fight or flight response. Adrenaline increases heart rate and blood flow to muscles, muscles, preparing the body for physical exertion. Hmm? Yes, fight and flight में शेर आपके सामने खड़ा है तो मसल्स को भागवाना पड़ेगा आपको। यस, बताइए, ये डायग्राम दे रखा है, आपको बताना है कि कौन सा क्या है। बताइए क्या ये सही है? हम्म, ए एड्रीनल ग्लैंड है, हाँ ए एड्रीनल ग्लैंड है। उसके बाद आपका बी पैंक्रियाज है, हाँ पत्ती की तरह। देन आपका, अ, जो सी है वो थायराइड ग्लैंड है, गले में है ना। और आपका डी पिट्यूटरी है। तो बताइए कौन सा सही होगा? हम्म, ए वाला, क्योंकि थायराइड नहीं है, पिट्यूटरी नहीं है, पिट्यूटरी नहीं है। In the diagram below, identify the labeled part that is responsible for the production of hormone that regulate the metabolism of carbohydrate, fat, protein. कौन मेटाबॉलिज्म में मदद कर रहा है? थायराइड ग्लैंड कर रहा है। Which of the following are not under the control of thyroid hormone? क्या चीज थायराइड हार्मोन के कंट्रोल में नहीं होती है? Maintenance of water electrolyte balance, ठीक है, regulation of BMR, normal rhythm नहीं होगी, डी नहीं होगा, इम्यून सिस्टम, आरबीसी फॉर्मेशन होता है, C and D. Match the list करिए।
देखिए एडीएच किससे होगा? किडनी से। एएनएफ किससे होगा? हार्ट से, ठीक है, आ गई। तो अगर डी का वन है एंड सी का टू है, ठीक है, सी का हम लोग क्या कह रहे हैं, ए एन एफ आपका हार्ट से रिलेटेड है, ठीक है, तो सी का टू है और डी का वन है, तो ए का फोर होना चाहिए, बिल्कुल ये, ये वाला होगा, तो जो आपका बी है ऑटोमेटिकली थ्री हो जाएगा। Which of the following are not the effects of PTH? ये थोड़ा नीचे चला गया है, दिख नहीं रहा होगा आपको, बताइए। Are not the effect, stimulate process of bone resorption करते हैं, decreases calcium level of blood ये नहीं करते हैं, आपका, अ, reabsorption of calcium by renal tubule करते हैं, डिक्रीजेस रीएब्जॉर्प्शन नहीं करते हैं। अ, आपको ये बताना है, नॉट द इफेक्ट ही बता रहे हैं ना हम लोग, भाई ये करते हैं नहीं करते हैं, ई वाला नहीं करते हैं, तो B D E only. Hormones stored and release from neurohypophysis, hypothalamus देता है। कौन से कौन से हैं? सिंपल सी बात है, दो ही तो हैं, oxytocin and vasopressin. Select the correct statement, correct वाला बताइए। हम्म, ग्लूकेगॉन एसोसिएटेड विद हाइपोग्लाइसीमिया नहीं ज्यादा होता है, insulin act on pancreatic cell adipocytes, वो तो ब्लड पे, insulin associated with hyperglycaemia, hypo. Glucocorticoid stimulate gluconeogenesis, yes ये ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म से है। Which of the following would help in prevention of diuresis? Diuresis नहीं होने देना है, नहीं होने देना है। देखो जब भी डायूरेसिस की बात आती है ना बच्चों, एक जो ट्रिक वाला वर्ड है ना वो पकड़ लो, क्योंकि ये इतना पढ़ने बैठोगे ना तो वैसे कुछ समझ में नहीं आएगा। देखो यहाँ पर हमने ये बोला है कि जब भी हम प्रिवेंशन करते हैं डायूरेसिस का, तो एक तो एल्डोस्टेरोन यूज आएगा वर्ड और एक आपका रीएब्जॉर्प्शन आएगा। तो ए एन एफ तो गलत है, रेनिन भी गलत है, लेकिन अब आप reabsorption of NF water from renal tubule due to aldosterone, क्योंकि हमें एडीएच नहीं करवाना, एडीएच के अगेंस्ट जाना है।
अब बताइए, हम्म, पैंक्रियास क्या होगा? डी का टू, डायबिटीज मेलाइटस, ये दोनों कट कर दीजिए, ठीक है। हम्म, और मैच करिए, आपको खुद ब खुद ऑप्शन पता चल जाएँगे। बी का आपका वन होगा, ठीक है, ए का आपका थ्री होगा, सी का फोर होगा, three one four two. Hmm, Presence of which of the following condition in urine are indicated of diabetes mellitus? Ketone bodies का आना और ग्लूकोज का आना, that is ketonuria, ketone bodies का आना, ग्लाइकोसूरिया, ग्लूकोज का आना। बताइए, अब बताइए, इंसुलिन, डायबिटीज मेलाइटस, ए का फाइव, ए का फाइव किसमें? इन दोनों में तो नहीं है। अब करो मैच, अब कर लो। बी का क्या होगा? फोर होगा, सी का वन होगा और डी का थ्री होगा। Loss of anterior lobe of pituitary causes, अगर एंटीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी को कट कर दिया जाए तो क्या होगा बताइए? सिमोन्स डिजीज होती है। कौन सी डिजीज होगी? सिमोन्स डिजीज, क्योंकि आपका जो, अ, ऑक्सीटोसिन वेजोप्रेसिन क्या कंस्ट्रिक्ट हो जाएगा ना। कौन सा हार्मोन अमीनो एसिड डिराइव्ड है? मैंने लिस्ट बताई थी, epinephrine. Which of the following hormones can play a significant role in osteoporosis? Calcium को बोन में से निकालिए तो वो ब्लड में आने लग जाएगा। ये कौन करता है? ईस्ट्रोजन एंड पैराथायरॉयड हार्मोन, क्योंकि पैराथायरॉयड को कैल्शियम बढ़ाना है ब्लड में। Hypersecretion of growth hormone in adults does not cause further increase in height because, भाई एक लिमिट तक ही ग्रोथ होगी। अब आपने बहुत ज्यादा ग्रोथ कर दी, अब नहीं हो रही है ग्रोथ, क्यों? क्योंकि एक लिमिट बाद खासकर एडोलेसेंस में जो आपकी एपीफाइशियल प्लेट्स हैं, ये जो ग्रोथ की प्लेट्स होती है ना बोन में, ये क्या हो जाती हैं? बंद हो जाएँगी, आगे ये ऊपर नहीं जाएँगी, इलोंगेट नहीं होंगी, तो क्या होगा? ग्रोथ नहीं होगी। GnRH, a hypothalamic hormone needed in reproduction, act on. GnRH gonadotropin releasing hormone किस पे एक्ट करेगा?
सबसे पहले पोस्टीरियर पे तो कर ही नहीं सकते, तो ऑप्शन ही गलत है। सिक्रीशन ऑफ एलएच के साथ ऑक्सीटोसिन नहीं करेगा, साफ है। Anterior pituitary stimulate secretion of LH and FSH. तो this is about your, this is about your this session. Channel subscribe नहीं किए तो कर लीजिएगा। ये हमने इन तीन चैप्टर्स के ब्रीदिंग, बॉडी फ्लूइड का देख लिया हम लोगों ने, एंड एक्सक्रीटरी का भी देखा। इसमें हम लोगों ने लोकोमोशन, न्यूरल एंड केमिकल देखा, ठीक है। तो इन तीनों को हमने देख लिया है। हमें मतलब इस सेशन को बहुत, अगर आपको ऐसा लगता है कि भाई इस सेशन को आपको बार-बार पढ़ना चाहिए, करिए। जितनी बार आप एक सेशन को करेंगे उतनी बार आपको वो सेशन बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो मिलते हैं नए सेशन के साथ बच्चों। Till then bye bye, have a nice day.